दोस्तों, welcome to action study point, मैं सौरभ शुक्ला। दोस्तों आज है दीपावली और आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों कहते हैं ना कि जब मेहनत आदत बन जाती है तो कामयाबी जो है मुकद्दर बन जाती है। दोस्तों ये कोट दोस्तों बहुत मुझे पसंद आता है कि जब मेहनत हमारी आदत बन जाती है तब जो है कामयाबी हमारी मुकद्दर बन जाती है, यानी कि हमें जो है अपने मेहनत से पीछे नहीं हटना है, मेहनत को आदत बना लेना है और कोई भी काम जो है नियमित तरीके से हमें करना है। तो दोस्तों इसीलिए आपको आज त्यौहार है, आप सभी को पता है, आप थोड़े व्यस्त भी होंगे, लेकिन समय निकाल कर आपको थोड़ा सा पढ़ाई करना भी ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप एक बार सफल होते हैं उसके बाद जो है सभी समस्याएं आपको जो है छोटी लगने लगेंगी। तो देखिए आपके पास तीस दिन और बचा हुआ है, इस तीस दिन में दोस्तों जो है आपको अपना बेस्ट देना है। तो इसलिए दोस्तों आज हमारा Practice set का चौवालीसवां सेट है। दोस्तों इसमें भी कुल मिलाकर जो है आपको पचास प्रश्न हम देंगे, जो कि सारे अच्छे लेवल के प्रश्न हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में जो दोस्तों PDF के लिंक भी मिल जाएगी, जहाँ पर टेलीग्राम से जाकर जो है आप इसकी PDF भी डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों हमने फिर कहा था कि पचास में से कम से कम आपको पैंतीस प्रश्न सॉल्व करने होंगे, क्योंकि कम से कम अगर आप पैंतीस प्रश्न सही करते हैं तो जो है आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और दोस्तों अगर आपने अब तक Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं किया है और आपको अगर Unacademy में कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो आपको प्ले स्टोर पर जाना है और Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको विभिन्न एग्जाम जैसे कि BPSC, Bihar SI, इसके अलावा एनटीपीसी ग्रुप डी के लिए भी अन्य कोर्स चलाए जा रहे हैं। तो आपको जो भी पसंद है कोर्स वहाँ से आप subscription ले सकते हैं। यहाँ पर जो है बिहार के बेस्ट फैकल्टी द्वारा जो है आपको क्लास दी जाएगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोस्तों उसका लिंक भी मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर जो है आप किसी भी कोर्स का subscription ले सकते हैं और घर बैठे जो है अपनी तैयारी जारी रख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, भारत में शुद्धि आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा जो शुद्धि आंदोलन का नेतृत्व है यह किया था आर्य समाज ने। देखिए आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती। और इन्होंने कहा था वेदों की ओर लौटो। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि वेदों की ओर लौटो ये वाक्य किसने कहा था, तो ये बात कही थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। अब दोस्तों इसके अलावा आपको सभी का डेट पता होना चाहिए कि किसकी स्थापना कब हुई थी। तो देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी? आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम मोहन राय के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा अठारह सौ सड़सठ में मुंबई में जो है आत्मा राम, राम पांडुरंग और केशव चंद्र सेन के द्वारा प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी। और अठारह सौ पचहत्तर में जो है थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना हुई थी। चारों के डेट आपको याद रखने हैं, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। दूसरा प्रश्न है, अध्यक्षात्मक प्रणाली की सरकार का कौन सा लक्षण नहीं है? यानी कि जो प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट होती है, देखिए दो तरह की सरकार होती है, एक संसदीय जैसे कि भारत में है और एक अध्यक्षात्मक जैसे कि अमेरिका में है। तो अध्यक्षात्मक प्रणाली की सरकार का कौन सा लक्षण नहीं है? देखिए पहला है राष्ट्रपति का लोकमत द्वारा चुनाव होता है, बिल्कुल सही है। देखिए अभी अमेरिका में चुनाव हुए थे और राष्ट्रपति का लोकमत से चुनाव होता है। कार्यपालिका तथा विधानमंडल के बीच पृथकाव होता है, बिल्कुल सही है। कार्यकाल की निश्चित अवधि होती है, बिल्कुल सही, जैसे कि अमेरिका में चार वर्ष की अवधि है कार्यकाल की राष्ट्रपति की। चौथा नंबर, कार्यपालिका पर विधायिका का नियंत्रण, ये गलत है। अध्यक्षात्मक प्रणाली में जो है कार्यपालिका पर विधायिका पर जो है कार्यपालिका का विधायिका पर पूर्ण नियंत्रण नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा दूसरे प्रश्न का सही हो जाएगा।
तीसरा प्रश्न हमारा है, यह प्रसिद्ध हिंदू राजा कौन था जिसने बंगाल की खाड़ी को पार कर जावा, सुमात्रा एवं मलेशिया को जीता था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही आंसर हो जाएगा राजेंद्र चोल। राजेंद्र चोल ने जो है जावा, सुमात्रा एवं मलेशिया को जीता था। देखिए जावा, सुमात्रा जो है इंडोनेशिया के द्वीप हैं और इन्होंने मलेशिया को भी जीता था। तो ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, भूमध्य सागर रेखा के समानांतर खींची गई रेखाएं क्या कहलाती हैं? तो देखिए जो भूमध्य रेखा के समानांतर खींची गई रेखाएं होती हैं उन्हें अक्षांश रेखाएं हम कहते हैं। क्या कहते हैं? अक्षांश रेखाएं कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए। देखिए ये अक्षांश रेखाएं हमारी इस प्रकार से होती हैं, तो इसके समानांतर जो भी रेखाएं खींची जाएंगी उसे हम अक्षांश कहेंगे और इस प्रकार जो रेखाएं होती हैं इन्हें हम देशांतर रेखाएं कहते हैं। तो आप याद रखिएगा ये हमारी अक्षांश रेखाएं हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, नागरिकों से मौलिक कर्तव्यों की सिफारिश किस समिति ने की थी? तो देखिए मौलिक कर्तव्य की हम बात करें, सिफारिश तो की थी स्वर्ण सिंह समिति ने। किसने की थी? नागरिकों के मौलिक कर्तव्य की जो सिफारिश थी वो की थी स्वर्ण सिंह समिति ने। और नागरिक के मौलिक कर्तव्य कहाँ पर रखे गए हैं तो आप याद रखिएगा संविधान के भाग फोर ए यानी कि चार ए में और अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत जो है मौलिक कर्तव्य रखे गए हैं। यहाँ पर मौलिक कर्तव्य की बात हो रही है। मौलिक अधिकार जो है भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस में रखे गए हैं, आप दोनों याद रखिएगा। छठा प्रश्न है कि आर्यभट्ट का प्रक्षेपण कब किया गया था? तो आर्यभट्ट का प्रक्षेपण किया गया था उन्नीस अप्रैल सत्र उन्नीस सौ पचहत्तर को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, लक्षद्वीप समूह की भौगोलिक स्थिति निम्न में से कहाँ पर है? तो देखिए आपने अगर मैप में देखा हो तो लक्षद्वीप किधर है? लक्षद्वीप कुछ हमारा इधर है यानी कि अरब सागर में। कहाँ पर है? लक्षद्वीप की जो स्थिति है वो अरब सागर में है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो यदि हम आर्थिक नियोजन की बात करें तो यह समवर्ती सूची का विषय यानी कि इस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के पास कानून बनाने का अधिकार होता है। बात करें कि तीनों सूचियां किस अनु, अनुच्छेद में अनुसूची में रखी गई है तो सातवीं अनुसूची में जो है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का वर्णन किया गया है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन कौन सा है? तो भारत में जो सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन है वो हमारा हो जाएगा thorium. Option number B thorium correct हो जाएगा। अगला है दसवां प्रश्न, विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रमादित्य किससे खरीदा गया है? तो भारत ने जो है आईएनएस विक्रमादित्य को रूस से खरीदा था। किससे? रूस से। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए अगला प्रश्न क्या है, ग्यारह नंबर प्रश्न, निम्न ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, इनको क्रम में व्यवस्थित करना है। तो आपको सबसे पहले सभी का डेट पता होना चाहिए। देखिए फ्रांसीसी क्रांति की यदि हम बात करें तो यह शुरू हुआ था सत्रह सौ नवासी में। कब शुरू हुआ था? सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति शुरू हुआ था। गौरवपूर्ण क्रांति की बात करें तो गौरव गौरवपूर्ण क्रांति जो है सोलह सौ अट्ठासी में शुरू हुआ था।
अमेरिकी स्वतंत्रता की जो अमेरिकी की लड़ाई हुई थी, यानी कि अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था 1775 में शुरू हुआ था। कब हुआ था? 1775 में। और रूसी क्रांति की शुरुआत हुई थी 1917 में। तो अब देखिए सबसे पहले क्या आता है, सबसे पहले आता है गौरवपूर्ण क्रांति, यानी कि 1688 में। तो सबसे पहले हमारा आ जाएगा नंबर दो। उसके बाद आता है अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम 1775, तो उसके बाद आ जाएगा नंबर तीन। उसके बाद फ्रांसीसी क्रांति यानी कि नंबर एक, और उसके बाद आता है रूसी क्रांति यानी कि नंबर चार। तो दो तीन एक चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो दो तीन एक चार, देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो तीन एक चार बिल्कुल राइट आ जाएगा। दो तीन एक चार ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बारहवां प्रश्न है, विकसित देशों के संगठन जी सेवन की बैठक 2019 में कहाँ पर आयोजित की गई? तो जो विकसित देशों का संगठन जी सेवन है, इसका जो 2019 में बैठक था वह फ्रांस में आयोजित किया गया था। कहाँ पर? फ्रांस में आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, आपातकाल यदि युद्ध के आधार पर घोषित हो तो उसका समर्थन संसद को कितने माह के भीतर देना चाहिए? तो यदि आपातकाल युद्ध के आधार पर होता है तो एक माह के अंदर जो है संसद को उसके लिए जो है समर्थन देना होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, चौदह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित को सही तिथिवार क्रम में कोड से चुनिए। अब देखिए आपको सबका डेट पता होना जरूरी है। अगर हम, हम होम रूल आंदोलन की बात करें तो यह लगभग 1916 से शुरू हुआ था। रॉलेट एक्ट की बात करें तो आप सभी को पता है कि 1919 में यह आया था। साइमन कमीशन भारत में 1928 में लगभग आया था और गांधी इरविन समझौता जो है 1931 में हुआ था। तो सबसे पहले हमारा क्या आएगा, सबसे पहले होम रूल आंदोलन आएगा, तो सबसे पहले नंबर तीन आ जाएगा। उसके बाद हमारा रॉलेट एक्ट आएगा यानी कि नंबर दो आ जाएगा। उसके बाद नंबर एक आएगा रॉलेट एक्ट। उसके बाद हमारा आता है साइमन कमीशन यानी कि नंबर दो, और अंत में आता है गांधी इरविन समझौता। तो तीन एक दो चार सही हमारा आंसर क्या बनेगा चौदह नंबर प्रश्न का, तीन एक दो चार यानी कि तीन एक दो चार यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, ऐसे प्रश्न के लिए आपको तैयार रहना होगा। पंद्रहवां प्रश्न है, भूमि विकास बैंक किसानों को ऋण उपलब्ध कराता है किस अवधि के लिए? तो जो भूमि विकास बैंक है यह किसानों को लंबी अवधि के लिए ऋण उपलब्ध कराता है। कितना? लंबी अवधि के लिए। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न है, चालू वित्त वर्ष 2019 की पहली तिमाही में भारतीय अर्थव्यवस्था की जीडीपी विकास दर घटकर कितनी रह गई है? देखिए बात हो रही है 2019 के पहली तिमाही की, जो कि सात दशमलव सात परसेंट घटकर रह गई थी। लेकिन अगर दोस्तों अगर आप 2020 की वर्तमान स्थिति की बात करें तो देखिए अभी जो जीडीपी की रिपोर्ट आई थी तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है माइनस तेईस पर चली गई है। कितना? माइनस तेईस पर चली गई, यानी कि बहुत अधिक नीचे चली गई है। तो यह बात आपको करंट के लिए याद रखना है। सत्रह नंबर प्रश्न है, निम्न युग में से कौन सुमेलित है? तो एकमात्र सुमेलित है C option, spirit of law जो है ये दांते द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न है, धर्म के आधार पर विश्व की जनसंख्या का अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए, घटते हुए क्रम में हमें बताना है, तो सबसे अधिक जो जनसंख्या है विश्व में वह ईसाई धर्म के मानने वालों की है। सबसे अधिक जनसंख्या है ईसाई धर्म के मानने वालों की। उसके बाद आता है मुस्लिम धर्म के मानने वालों की जनसंख्या, तीसरे नंबर पे हिंदू और चौथे नंबर पे बौद्ध आ जाएगा हमारे ऑप्शन के हिसाब से। तो अठारह नंबर प्रश्न का बी ऑप्शन अगर आपने चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए, पंचायती राज के बारे में आपने सुना होगा कि यह सत्ता का विकेंद्रीकरण करता है, यानी कि लोगों को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना इसका जो है मुख्य उद्देश्य है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, पंचायती राज व्यवस्था। बीस नंबर प्रश्न है, मोती मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, अगर आपने, अगर आप आगरा गए होंगे या फिर अगर आप दिल्ली गए होंगे तो दिल्ली के लाल किला के अंदर एक मोती मस्जिद है और आगरा के ताजमहल के आसपास यानी कि आगरा में जो है एक मोती मस्जिद है। तो दिल्ली और आगरा में जो है मोती मस्जिद है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्नलिखित में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है? तो आपको याद ये रखना है कि उपराष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा का सभापति होता है और उसे राज्यसभा के प्रस्ताव के द्वारा ही हटाया जा सकता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा इक्कीस नंबर प्रश्न का। अगला है बाईस नंबर प्रश्न, भारत सरकार द्वारा सर्वाधिक किस क्षेत्र में, माफ़ कीजिएगा दोस्तों इस प्रश्न में ही कुछ गलती है, पूरा सही लिखा नहीं हुआ है, इसको हम हटा देते हैं। तेईस नंबर प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध है जो कि उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस तक चला था, इसमें धुरी राष्ट्र में कौन से देश शामिल थे? तो देखिए धुरी राष्ट्र की बात हो रही है तो सही आंसर हो जाएगा जर्मनी, जापान और इटली जो थे वो धुरी राष्ट्र में शामिल थे, जर्मनी, जापान और इटली। चौबीस नंबर प्रश्न है, भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण क्या हैं? राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण क्या है? पहला दिया है यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, है बिल्कुल सही है। दूसरा दिया कि इसमें संसदात्मक रूप की सरकार है, बिल्कुल सही है। तीसरा दिया कि सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता के में निहित है, बिल्कुल सही है। और चौथा ऑप्शन दिया है यह एक एकीकृत शक्ति का प्रावधान करती है, ये गलत है। तो option number one two three correct हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है छब्बीस नंबर प्रश्न, इनमें से किस किस प्रकरण में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान का मूलभूत ढांचा सिद्धांत प्रतिपादित किया था? यानी कि किस प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के मूलभूत ढांचा सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो सही आंसर हो जाएगा केशवानंद भारती केस जो है, इसके संदर्भ में कहा गया था कि इसके द्वारा संविधान, ये बात सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया गया था कि संविधान के जो मूल ढांचा है उसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है। सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, इंटरनेट बैंकिंग के विपणन का क्या अर्थ है? इंटरनेट बैंकिंग के विपणन का क्या अर्थ है? तो सही आंसर हो जाएगा नेट द्वारा बैंकिंग संव्यवहार जो है इसका अर्थ है इंटरनेट बैंकिंग के विपणन का अर्थ। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, लोकहितवाद दायर किया जाता है किसके द्वारा? देखिए जिसे हम पी I L भी बोलते हैं, तो ये किसके द्वारा दायर किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा सी, किसी भी व्यक्ति या संस्था के द्वारा जो है पी I L यानी कि लोकहितवाद जो है दायर किया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
उनतीस नंबर प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे माना जाता है? तो भारतीय राष्ट्रवाद का जो जनक है वो बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है और तिलक जो थे गर्म दल के नेता माने जाते थे। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीस नंबर प्रश्न है, मृदा अपरदन को किससे रोका जा सकता है? जो मृदा का अपरदन होता है इसको किससे रोका जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा वन रोपण के द्वारा जो है मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। बी ऑप्शन करेक्ट होगा। इकतीस नंबर प्रश्न है, सौर ऊर्जा को बिजली में परिवर्तित करने हेतु प्रयुक्त युक्ति कौन सी है? तो सौर ऊर्जा को बिजली में परिवर्तित करने के लिए जो है प्रकाश वोल्टी सेल का प्रयोग होता है। किसका? ऑप्शन नंबर ए प्रकाश वोल्टी सेल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न है, मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार का परिणाम था। तो देखिए जो मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था वो 1919 में आया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, किस युद्ध ने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को स्थापित किया? तो देखिए सत्रह सौ सत्तावन में जो है प्लासी का युद्ध हुआ था और सत्रह सौ चौंसठ में जो है बक्सर का युद्ध हुआ था। तो बक्सर के युद्ध के बाद ही भारत में जो है ब्रिटिश प्रभुत्व स्थापित हो गया था और लॉर्ड क्लाइव जो है बंगाल के पहले गवर्नर बने थे। तो ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न है, दक्षिण भारत का वह कौन सा राज्य है जो मानव विकास, साक्षरता, लिंगानुपात एवं कम शिशु मृत्यु दर आदि में शीर्ष पर है? तो देखिए मानव विकास की बात हो, साक्षरता की बात हो, लिंगानुपात की बात हो या फिर कम शिशु मृत्यु दर की बात हो, तो इन सभी में जो है केरल जो है हमारे देश में प्रथम स्थान पर आता है। सही आंसर क्या हो जाएगा? केरल बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। पैंतीस नंबर प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? यानी कि स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो आप सभी को पता होगा लॉर्ड रिपन को जो है स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न है, सरकार द्वारा बेरोजगारी भत्ता, वृद्धावस्था पेंशन आदि की व्यवस्था निम्न में से किससे संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा, देखिए ये सभी संबंधित है नीति निदेशक तत्वों से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। छत्तीस से इक्यावन में ये रखे गए हैं, भाग चार में रखे गए हैं। सैंतीस नंबर प्रश्न है, विश्व में वह पहला देश कौन सा है जिसने भ्रष्टाचार पर नियंत्रण हेतु लोकपाल यानी कि लोकपाल यानी कि ओम्बुड्समैन पद का सृजन किया था? तो सही आंसर हो जाएगा स्वीडन ने सबसे पहले ये काम किया था पूरे विश्व में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो देखिए मानव शरीर में जो हीमोग्लोबिन का कार्य है वो है ऑक्सीजन का परिवहन करना। क्या होता है? ऑक्सीजन का परिवहन करना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। उनतालीस नंबर प्रश्न है, कांडला निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए कांडला किसके लिए प्रसिद्ध है? निर्यात प्रसंस्करण के लिए प्रसिद्ध है। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी दिवस जो है ग्यारह मई को मनाया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह जुलाई को जो है विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप किसकी बनी होती है? तो जो कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप होती है वह सिलिकॉन की बनी होती है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है बयालीस नंबर प्रश्न, वृद्ध होने की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो वृद्ध होने की प्रक्रिया के अध्ययन को जेरोंटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? Gerontology. Option number A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है तिरालीस नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान में संसद का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए संसद का प्रावधान उन्यासी में है, किसमें है? सेवेंटी नाइन में संसद है, अस्सी में हमारा राज्यसभा हो जाएगा और इक्यासी में लोकसभा हो जाएगा। दोनों याद रखिएगा, उन्यासी संसद, अस्सी में राज्यसभा, इक्यासी में लोकसभा, दोनों याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चवालीस नंबर प्रश्न है, कौन भारतीय संविधान के प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं हैं या फिर नहीं थे? तो देखिए बी आर अंबेडकर, गोपालाचारी अयंगर और अल्लादी कृष्ण स्वामी ये सभी थे, लेकिन राजेंद्र प्रसाद प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं बल्कि यह संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पैंतालीसवां प्रश्न है, किस उद्योगदार द्वारा बॉक्साइट जो है कच्चे माल के तौर पर प्रयोग होता है? तो बॉक्साइट की अगर हम बात करें तो यह जो है एल्युमिनियम उद्योग में कच्चे माल के तौर पर प्रयुक्त होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण के क्षेत्र में सक्रिय नहीं है? देखिए सुंदर बहुगुणा, राजेंद्र सिंह और वंदना शिवा का संबंध पर्यावरण के क्षेत्र से, लेकिन शिवनाथ शास्त्री का संबंध जो है पर्यावरण से नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, देश का पहला वर्चुअल कोर्ट कहाँ पर स्थापित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाएगा। तो देखिए जो देश का पहला वर्चुअल कोर्ट है वो फरीदाबाद में स्थापित किया गया है। देखिए ये पंजाब और हरियाणा का जो संयुक्त कोर्ट है उसका वर्चुअल कोर्ट ये है, फरीदाबाद हरियाणा में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि वर्तमान में कौन है? तो देखिए सैयद अकबरुद्दीन, क्या हो जाएंगे? सैयद अकबरुद्दीन जो है संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं वर्तमान में, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। उनचास नंबर प्रश्न है, डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो लखनऊ में जो है डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है पचासवां, वित्त मंत्रालय द्वारा 10 बैंकों का विलय 4 बैंकों में करने के बाद अब सार्वजनिक बैंकों की संख्या कितनी रह गई है? तो देखिए 10 बैंकों का 4 बैंक में विलय करने के बाद जो है अब सार्वजनिक बैंकों की संख्या 12 रह गई है। कितनी? 12 रह गई। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज भी हमने आपको 50 प्रश्न दे दिए। आज दिवाली के मौके पर दोस्तों आपको अलग से हम बधाई भी देते हैं, शुभकामनाएं देते हैं। और हम यही चाहेंगे कि दोस्तों जब अगली दिवाली आए तो आपके हाथ में आपकी नौकरी हो और आपके घर में जो है खुशियाँ जो है दोस्तों अनंत मात्रा में आपके घर में मौजूद रहें। एक महीने का समय आपके पास और है, इस महीने में आपको कड़ा परिश्रम करना करना है। लेकिन दोस्तों छः वर्ष से दोस्तों आपने कठिन प्रयास किया भी होगा, काफ़ी आपने पढ़ा भी होगा, लेकिन बस उसको जो है सही तरीके से व्यवस्थित करने का दोस्तों ये समय है, क्योंकि आपने बहुत कुछ पढ़ लिया है, सिर्फ उसको व्यवस्थित ढंग से पढ़ना जो है आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होगा। तो दोस्तों आपको एक बार फिर से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आप अच्छे से दीपावली मनाइए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।